नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और आज की इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं IRCTC stock के बारे में। इस स्टॉक में शायद आपको याद हो 700 के आसपास हमने लॉन्ग करने को कहा था और इस समय 790 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। अभी एक ब्रेकिंग न्यूज इस स्टॉक में ट्रेंड होते दिख रही है। वो न्यूज क्या है, IRCTC को लेकर के यहाँ देखेंगे कि खुद के एक्सपेंशन को लेकर के ये न्यूज ट्रेंड होते दिखी है। ये न्यूज क्या है, company eye major expansion in railway catering business plan in India. और ये एक बड़ी खबर है, खुद के एक्सपेंशन को लेकर के बड़ी खबर है। Company says 15 more catering unit across country in near future. Company says in discussion with various government organisation, industrial houses for setting up catering units. यानी रेलवे के अलावा और भी जितने गवर्नमेंट के ऑर्गेनाइजेशन, इंडस्ट्री हाउसेज हैं, खुद के कैटरिंग के एक्सपेंशन को लेकर के IRCTC की ये न्यूज ट्रेंड हुई, जो कि लॉन्ग टर्म में काफी बेनिफिशियरी होगा, जो रेवेन्यू के इंप्रूवमेंट में काफी फायदे करते दिख सकता है। यहां अगर इस स्टॉक की डिलीवरी की बात करें तो इस समय इस स्टॉक में जो डिलीवरी आपको देखने को मिलेगा वो बेटर दिख रहा है और जो टेक्निकल ट्रेंड है वो ट्रेंड भी देखेंगे तो आउटस्टैंडिंग ट्रेंड दिख रहा है। आज के कामकाज में 4 करोड़ के कंपैरेटिवली 9 करोड़ की सेलिंग दिख रही है, लेकिन इसके बाद भी टेक्निकली ट्रेंड स्ट्रांग है। यहां से इन वो सिनेरियो हो सकता है कि एक रिट्रेसमेंट 760 के आसपास के लेवल का ले, तो 760 टू 90 जो है ये जोन अगेन अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो श्योरली लेंगे, जहां से तीन टारगेट अपने को देखने को मिल सकता है। वो तीन कौन सा टारगेट है, तो वो तीन टारगेट मैं आपको इजिली दिखाऊं तो जो पहला टारगेट निकल करके आता है वो टारगेट निकल करके आता है 842 और दूसरा टारगेट आता है 922 और तीसरा टारगेट आता है 1200। ये तीन टारगेट इस स्टॉक में निकल करके आ रहा है। और बात करें वीकनेस की तो ये जो लेवल आपको दिख रहा है, यहाँ अगर आप सिंपली देखेंगे तो ये जो लेवल आपको दिख रहा है 710 के नीचे ही वीकनेस आएगी। इस समय मुझे लगता है कि बाय ऑन डिप्स की अपॉर्चुनिटी इस स्टॉक में।